तो आज जैसे ही बारिश आई तो मैं अपने कपड़ों को उतारने के लिए बहुत तेज़ी से दौड़ा। लेकिन जब तक मैं अपने कपड़े उतारता बहुत देर हो गई थी क्योंकि कपड़े पूरे गीले हो गए। और बारिश वाले दिनों में तो ये वाली प्रॉब्लम रोज़ाना होती है तो चलो आज हम इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन बनाते हैं। तो हमारी इन सारी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन है ये घर, क्योंकि इस घर में बहुत सारे सेंसर लगे हुए हैं जो अलग अलग सिचुएशन में काम करते हैं। जैसे कि बारिश आने पर हमारे कपड़े अपने आप ही घर के अंदर चले जाएँगे। और जैसे ही धूप निकलेगी तो हमारे कपड़े वापस सूखने के लिए घर से बाहर आ जाएँगे। और अगर बहुत तेज़ी से आंधी चलती है तब ये कपड़े घर के अंदर चले जाएँगे। और सिर्फ़ इतना ही नहीं, हमारे गीले कपड़े सूखने के बाद भी ये अपने आप ही अंदर चले जाएँगे। तो चलो मैं आपको बताता हूँ कि मैंने इस शानदार से प्रोजेक्ट को किस तरह से बनाया है। तो इसके लिए सबसे पहले तो मैंने कार्डबोर्ड की मदद से इस घर को बनाया है। अब मैंने एक ग्लास का टुकड़ा और एल्यूमिनियम फॉइल लेकर के फेविकॉल की मदद से इस ग्लास पर एल्यूमिनियम फॉइल को कुछ इस तरह से चिपका दिया। अब इस पर जिग लाइन बना करके इसको कुछ इस तरह से बीच में से काट लिया। अब इसके ऊपर और नीचे वाले हिस्से पर मैंने दो वायर कनेक्ट कर लिए तो ये बन गया हमारा रेन डिटेक्टर सेंसर। फिर मैंने रिफिल और पेन की स्प्रिंग लेकर के एक कार्डबोर्ड का बॉक्स बनाया और इसके चारों तरफ़ एल्यूमिनियम फॉइल लगा दी। अब इस पर मैंने एक वायर को रिफिल से और दूसरे वायर को कार्डबोर्ड पर कुछ इस तरह से लगा दिया तो ये बन गया हमारा एयर डिटेक्टर सेंसर। अब हमें ज़रूरत पड़ेगी S P thirty two soil moisture sensor, buzzer, servo motor और एलडीआर की। अब हमें इस एस पी थर्टी टू को कंप्यूटर से कनेक्ट करके इसकी प्रोग्रामिंग करनी होगी और प्रोग्रामिंग होने के बाद हमें इसके कनेक्शन इन सेंसर से करने हैं। अब मैंने इस सर्वो मोटर पर एक मेटल की रोड कनेक्ट किए हैं और इस मॉइस्चर सेंसर के कनेक्शन मैंने इस कपड़े सुखाने वाली रोड से कर दिए हैं। और इस मोटर को मैंने कुछ इस तरह से इंस्टॉल किया है ताकि घूमने के बाद इसकी रोड इस घर के अंदर चली जाए। तो अभी मैंने हमारे सारे सेंसर को इस घर की छत के ऊपर लगा दिया है कुछ इस तरह से। अब इन सारे सेंसर के कनेक्शन हम इस एस पी थर्टी टू से करेंगे। अभी हमारा सारा सेटअप रेडी है, चलो अब इसको वर्क करा के देखते हैं। अब जैसे ही बारिश आएगी तो हमारा रेन डिटेक्टर सेंसर इस मोटर को ऑन कर देगा और हमारे कपड़े अपने आप ही अंदर चले जाएँगे। और बारिश रुकने के बाद जैसे धूप निकलेगी तो हमारे कपड़े वापस सूखने के लिए बाहर आ जाएँगे। और अगर बहुत तेज़ी से आंधी चलेगी तब भी हमारे कपड़े अपने आप ही घर के अंदर चले जाएँगे। अगर हवा धीरे धीरे चल रही है तो इसका फ़र्क इस पर बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा। और आंधी रुकने के बाद हमारे कपड़े वापस सूखने के लिए बाहर भी आ जाएँगे। तो जब तक इस पर गीले कपड़े रहेंगे तब तक ये बाहर सूखते रहेंगे। और जैसे हमारे कपड़े सूख जाएँगे तो ये अपने आप ही घर के अंदर चले जाएँगे। और रात होने के बाद हमारे कपड़े अपने आप ही इस घर के अंदर चले जाएँगे।